हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग। चलिए कंटिन्यू करते हैं अपना डिस्कशन, जिसमें हम लोग डिस्कस कर रहे हैं Indian Agriculture के बारे में। और आज इस कोर्स का चौदहवां लेक्चर है, जिसमें हम लोग Indian Agriculture के एक काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में बात करेंगे। हम लोग डिस्कस करेंगे मोटे अनाज के बारे में, बागानी फसलों के बारे में और मसाला उत्पादन के बारे में। इनसे संबंधित जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हो सकते हैं आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से, उन सभी को आज हम लोग कवर करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग इस टॉपिक की थ्योरी कवर करेंगे काफ़ी अच्छे से, और फिर वीडियो के एंड में हम लोग डिस्कस करेंगे इसी थ्योरी पर बेस्ड इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज। तो बिना देरी किए शुरू करते हैं अपना डिस्कशन और बात करते हैं थ्योरी की। सबसे पहले बात करते हैं खाद्यान्न फसलों के बारे में। तो खाद्यान्न फसलें ऐसी फसलें होती हैं जिनको हम लोग खाने के लिए उगाते हैं। तो बड़ी सीधी सी बात है, ऐसी फसलें जिनको खाने के लिए उगाया जाता है उनको कहा जाता है खाद्यान्न फसलें। बात करें खाद्यान्न फसलों के कुल की, तो खाद्यान्न फसलें जो हैं वो घास कुल की होती हैं, जिसको ग्रामीणी कुल भी कहा जाता है। बात करते हैं खाद्यान्न फसलों के प्रकारों की, तो खाद्यान्न फसलों को तीन प्रमुख वर्गों में बांटा जाता है। कौन कौन से? एक होता है प्रमुख खाद्यान्न, मेजर सीरियल्स, इसमें शामिल हैं गेहूं, धान और जौ। क्लियर। दूसरा होता है मोटा खाद्यान्न या फिर जिसको मोटा अनाज भी बोलते हैं, इसमें शामिल हैं मक्का, ज्वार और बाजरा, राइट। तीसरा है लघु खाद्यान्न, जिसमें शामिल है मंडवा या रागी, कोंदो, सावा, काकुन और चेना जैसी फसलें। तो ये आपको याद रखना है। इनमें से ज़्यादातर खाद्यान्न की फसलें जो हैं उनके बारे में हम लोग बात कर चुके हैं, जैसे कि गेहूं के बारे में, धान के बारे में, मक्का के बारे में। तो इनके बारे में हम लोग काफ़ी डिटेल में डिस्कस कर चुके हैं। आज हमारा मेन फोकस रहेगा मोटा अनाज पर, जैसे कि हम लोग बात करेंगे ज्वार के बारे में, बाजरा के बारे में, जौ के बारे में भी हम लोग बात करेंगे। तो इनसे संबंधित जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं उनके बारे में हम लोग बात करेंगे। क्लियर। ये जो मंडवा या फिर रागी फसल है, इसके बारे में एक इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको याद रखना है कि जो डायबिटीज वाले पेशेंट होते हैं, जो मधुमेह रोगी होते हैं, उनके लिए मंडवा जो है वो काफ़ी फायदेमंद होता है। बात करें खाद्यान्न फसलों की खेती की शुरुआत की, खाद्यान्न फसलों की खेती की शुरुआत जो है वो नवपाषाण काल से ही भारत में की जा रही है, ये आपको याद रखना है। बात करते हैं खाद्यान्न फसलों के कितने क्षेत्रफल पर सिंचाई सुविधाएं मौजूद हैं। आपको याद रखना है लगभग 50% भाग जो है खाद्यान्न फसलों का वो सिंचित है। इतने क्षेत्रफल पर सिंचाई जो है वो नहरों के द्वारा, ट्यूबवेल के द्वारा की जाती है, और जो बाकी का बचा 50% हिस्सा है वहाँ पर सिंचाई के लिए वर्षा के जल पर निर्भर रहना पड़ता है। आगे बात करें, काफ़ी इंपॉर्टेंट फैक्ट है, आर्थिक समीक्षा 2021-22 के अनुसार अगर हम लोग ये बात करें कि देश में खाद्यान्न उत्पादन किस प्रकार से रहा है, तो आपको याद रखना है कि खाद्यान्न फसलों में जो चावल है, चावल का सबसे ज़्यादा उत्पादन हुआ है। चावल के बाद गेहूं, उसके बाद मोटा अनाज और उसके बाद दालें। तो ये ऑर्डर आपको याद रखना है खाद्यान्न उत्पादन का। जितनी भी खाद्यान्न वाली फसलें हैं उनमें चावल का उत्पादन सबसे ज़्यादा हुआ है, आपको याद रखना है। चावल के बाद गेहूं का, गेहूं के बाद मोटा अनाज और उसके बाद दालें। तो ये ऑर्डर आपको याद रखना है खाद्यान्न उत्पादन का, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, यहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन आता है।
बात करते हैं भारत के प्रमुख खाद्यान्न उत्पादक राज्यों की, तो इनका ऑर्डर आपको याद रखना है। उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश और पंजाब। खाद्यान्न उत्पादन को लेकर उत्तर प्रदेश राज्य जो है वो भारत में नंबर एक स्थान पर है। उत्तर प्रदेश के बाद नंबर आता है मध्य प्रदेश का और तीसरे नंबर पर है पंजाब। क्लियर? तो ये भारत के तीन प्रमुख खाद्यान्न उत्पादक राज्य हैं, इनके बारे में आपको नहीं भूलना है। बात करते हैं विश्व की, विश्व के उन देशों की जो प्रमुख खाद्यान्न उत्पादक देश हैं, तो इन देशों का ऑर्डर आपको याद रखना है। कौन कौन से? चीन, यूएसए, भारत, ब्राजील और अर्जेंटीना। खाद्यान्न उत्पादन को लेकर जो चीन है वो पूरी दुनिया में नंबर एक स्थान पर है। यहाँ पर सबसे ज़्यादा खाद्यान्न वाली फसलों का उत्पादन किया जाता है, आपको याद रखना है। क्लियर? चीन के बाद नंबर आता है यूएसए का, उसके बाद तीसरे नंबर पर है भारत। तो भारत का तीसरा स्थान है अगर हम लोग बात करते हैं खाद्यान्न उत्पादन की। क्लियर? चौथे नंबर पर है ब्राजील और पांचवें नंबर पर है अर्जेंटीना। तो ये ऑर्डर भी आपको नहीं भूलना है। बात करते हैं विश्व के उन देशों की जो सबसे ज़्यादा खाद्यान्न का आयात करते हैं, इंपोर्ट करते हैं, जो विश्व के सबसे बड़े खाद्यान्न आयातक देश हैं। तो इन देशों का ऑर्डर आपको याद रखना है। कौन कौन से हैं? चीन, यूएसए, जापान और कनाडा। इस क्रम में भारत का नंबर आता है नौवां। चीन जो है वो सबसे ज़्यादा खाद्यान्न आयात करता है बाहर से, तो चीन जो है वो नंबर एक स्थान पर है, यूएसए नंबर दो पर, जापान नंबर तीन पर और कनाडा जो है वो नंबर चार स्थान पर है। और बात करें भारत की, तो भारत जो है विश्व का नौवां सबसे बड़ा खाद्यान्न आयातक देश है, ये आपको याद रखना है। बात करते हैं विश्व के उन देशों की जो सबसे ज़्यादा खाद्यान्न निर्यात करते हैं, एक्सपोर्ट करते हैं, जो विश्व के सबसे बड़े खाद्यान्न निर्यातक देश हैं। तो इन देशों का ऑर्डर आपको याद रखना है। कौन कौन से हैं? यूएसए, ब्राजील, चीन, कनाडा, इंडोनेशिया और भारत। यूएसए जो है वो सबसे ज़्यादा खाद्यान्न का एक्सपोर्ट करता है बाहर, तो यूएसए नंबर एक स्थान पर है। ब्राजील जो है नंबर दो स्थान पर है, चीन नंबर तीन पर है, कनाडा जो है नंबर चार स्थान पर है, इंडोनेशिया नंबर पाँच पर। और बात करें भारत की, तो भारत जो है दुनिया का छठा सबसे बड़ा खाद्यान्न निर्यातक देश है, ये आपको याद रखना है। अब हम लोग बात करते हैं प्रमुख खाद्यान्न फसलों की उत्पादकता की, कि भारत में कौन से राज्य में कौन सी खाद्यान्न फसल की उत्पादकता सबसे ज़्यादा है और विश्व में कौन से देश में कौन सी खाद्यान्न फसल की उत्पादकता सबसे ज़्यादा है। ठीक है, इनके बारे में हम लोग पहले भी बात कर चुके हैं, फिर से एक बार देख लेते हैं। देखिए, सबसे पहले बात करते हैं धान की, तो धान उत्पादकता को लेकर जो पंजाब राज्य है वो नंबर एक स्थान पर है। आपको यहाँ पर ध्यान देना है कि हम लोग उत्पादकता की बात कर रहे हैं, प्रोडक्टिविटी की बात कर रहे हैं, प्रोडक्शन की नहीं। क्लियर? तो धान उत्पादकता को लेकर जो पंजाब राज्य है वो पूरे भारत में नंबर एक स्थान पर है। बात करते हैं विश्व की, तो जो मिस्र है, जो इजिप्ट है, वो धान उत्पादकता को लेकर नंबर एक स्थान पर है। क्लियर? आगे बात करते हैं गेहूं की, तो पंजाब राज्य जो है वो गेहूं उत्पादकता को लेकर भी नंबर एक स्थान पर है और मिस्र जो है वो गेहूं उत्पादकता को लेकर भी नंबर एक स्थान पर ही है। क्लियर? आगे बात करते हैं मक्का की, तो मक्का उत्पादकता को लेकर जो तमिलनाडु राज्य है वो नंबर एक स्थान पर है पूरे भारत में, और जो यूएसए है वो पूरी दुनिया में मक्का उत्पादन को लेकर नंबर एक स्थान पर है। क्लियर?
आगे बात करते हैं कपास की। तो गुजरात राज्य जो है वो कपास उत्पादकता को लेकर नंबर एक स्थान पर है और जो चीन है वो पूरे विश्व में कपास उत्पादकता को लेकर नंबर एक स्थान पर है। क्लियर। बात करें सरसों की तो हरियाणा जो है वो सरसों उत्पादकता को लेकर नंबर एक स्थान पर है और जो चिली है वो सरसों उत्पादकता को लेकर पूरे विश्व में नंबर एक स्थान पर है। सारे के सारे फैक्ट्स काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आपको नहीं भूलने हैं। क्लियर। बात करते हैं सोयाबीन की। तेलंगाना राज्य जो है वो सोयाबीन उत्पादकता को लेकर नंबर एक स्थान पर है और जो यूएसए है वो पूरी दुनिया में सोयाबीन उत्पादकता को लेकर नंबर एक स्थान पर, आपको याद रखना है। क्लियर। ये टेबल काफ़ी इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर जो प्रमुख खाद्यान्न फसलें हैं उनके जन्म स्थान और उनकी जो अनुकूल जलवायु परिस्थितियाँ होती हैं उनसे संबंधित इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टेबल है, इसके बारे में आपको याद रखना है। जैसे कि हम लोग बात करें धान की, तो धान का जन्म स्थान जो है वो है भारत व इंडो चाइना वाला क्षेत्र और धान के लिए जो अनुकूल जलवायु चाहिए होती है वो है उष्ण आर्द्र। क्लियर। और तापमान इसके लिए चाहिए होता है 20 से 27 डिग्री सेल्सियस। और बात करें वर्षा की तो 150 से लेकर 200 सेंटीमीटर की औसत वार्षिक वर्षा की जरूरत पड़ती है धान की खेती करने के लिए। अनुकूल मिट्टी इसके लिए चाहिए होती है चिकनी में जलोढ़, तो ये आपको याद रखना है। बात करें मक्का की, तो मक्का का जन्म स्थान है मध्य अमेरिका और इसके लिए अनुकूल जलवायु होती है उपोष्ण कटिबंधीय जलवायु। इसकी खेती करने के लिए जो औसत वार्षिक तापमान की जरूरत पड़ती है वो है 21 से लेकर 27 डिग्री सेल्सियस का और औसत वार्षिक वर्षा है 60 से 120 सेंटीमीटर। और बात करें मिट्टी की तो दोमट मिट्टी जो है इसकी खेती करने के लिए अच्छी होती है। क्लियर। बात करते हैं ज्वार की। ज्वार का जन्म स्थान है भारत, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, भूलना नहीं है। और इसके लिए जो अनुकूल जलवायु होती है वो है उष्णकटिबंधीय जलवायु। औसत तापमान इसके लिए चाहिए होता है 27 से लेकर 32 डिग्री सेल्सियस का और औसत वार्षिक वर्षा इसके लिए होती है 30 से लेकर 100 सेंटीमीटर की। बात करें मिट्टी की, दोमट मिट्टी जो है वो ज्वार की खेती करने के लिए अच्छी होती है। क्लियर। बात करते हैं बाजरा की। बाजरा का जन्म स्थान अफ्रीका, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, भूलना नहीं है। और इसके लिए जो अनुकूल जलवायु चाहिए होती है वो है उष्णकटिबंधीय जलवायु। औसत वार्षिक तापमान इसके लिए होता है 30 से लेकर 35 डिग्री सेल्सियस का और औसत वार्षिक वर्षा इसके लिए चाहिए होती है 40 से लेकर 75 सेंटीमीटर की। और मिट्टी की बात करें तो बलुए दोमट मिट्टी जो है वो बाजरा की खेती करने के लिए अच्छी होती है। क्लियर। बात करते हैं गेहूं की, तो जो मध्य एशिया है वो जन्म स्थान है गेहूं का, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, भूलना नहीं है। समशीतोष्ण जलवायु जो है वो गेहूं की खेती करने के लिए अनुकूल होती है। 15 से लेकर 25 डिग्री सेल्सियस का तापमान चाहिए होता है गेहूं की खेती करने के लिए और 50 से लेकर 75 सेंटीमीटर की वर्षा की जरूरत पड़ती है। क्लियर। और बात करें मिट्टी की तो दोमट मिट्टी जो है वो गेहूं की खेती करने के लिए अच्छी होती है, राइट। आगे बात करते हैं जौ की, तो जौ का जन्म स्थान है चीन, ये आपको याद रखना है।
इसके लिए अनुकूल जलवायु चाहिए होती है, समशीतोष्ण जलवायु, और इसके लिए जो तापमान चाहिए होता है वो है 15 से लेकर 21 डिग्री सेल्सियस का। 60 सेंटीमीटर की औसत वार्षिक वर्षा की जरूरत पड़ती है जौ की खेती करने के लिए। और मिट्टी जो है बलुई दोमट मिट्टी, बलुई दोमट मिट्टी जो है वो जौ की खेती करने के लिए अच्छी होती है। तो ये टेबल आपको याद रखनी है, ये सारे के सारे फैक्ट्स काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इनके बारे में आपको कैसे भी करके याद रखना है क्योंकि यहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। क्लियर। अब हम लोग बात करते हैं मोटा अनाज उत्पादन के बारे में। तो सबसे पहले जानते हैं कि मोटा अनाज में कौन-कौन सी फसलें शामिल होती हैं। तो देखिए, ज्वार, बाजरा, रागी या फिर जिसको मंडवा भी बोलते हैं, जौ, कोंदो, सामा, बाजरा, सावा और चीना जैसी फसलें जो हैं वो मोटा अनाज की श्रेणी में आती हैं। मोटा अनाज इनको इसलिए कहा जाता है क्योंकि इनकी खेती करने के लिए, इनका उत्पादन करने के लिए ज़्यादा मेहनत की ज़रूरत नहीं पड़ती है और इनकी खेती जो है वो वहाँ पर भी की जा सकती है जहाँ पर सिंचाई की सुविधाएं मौजूद ना हो, जहाँ पर पानी की कमी हो और जहाँ की भूमि ज़्यादा उपजाऊ ना हो। तो उस प्रकार की परिस्थितियों में भी मोटे अनाज की खेती की जा सकती है। अगर हम लोग तुलना करते हैं इसकी धान और गेहूं से, तो धान और गेहूं की तुलना में मोटे अनाज के उत्पादन में पानी की खपत जो है वो बहुत कम होती है। बात करते हैं मोटे अनाज के उत्पादन की रैंकिंग की, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसके बारे में आपको नहीं भूलना है। सबसे पहले बात करते हैं भारत के उन राज्यों की जो मोटे अनाज का सबसे ज़्यादा उत्पादन करते हैं। तो इन राज्यों का ऑर्डर आपको याद रखना है, कौन-कौन से हैं? राजस्थान, कर्नाटक और मध्य प्रदेश। मोटे अनाज के उत्पादन को लेकर राजस्थान राज्य पूरे भारत में नंबर एक स्थान पर है। यहाँ पर सबसे ज़्यादा मोटा अनाज उत्पादित किया जाता है। क्लियर। राजस्थान के बाद नंबर आता है कर्नाटक राज्य का। कर्नाटक राज्य जो है नंबर दो स्थान पर है और नंबर तीन पर है मध्य प्रदेश। तो ये ऑर्डर आपको नहीं भूलना है, राजस्थान, कर्नाटक और मध्य प्रदेश, ये भारत के तीन बड़े मोटा अनाज उत्पादक राज्य हैं। बात करते हैं क्षेत्रफल की, कि क्षेत्रफल के हिसाब से सबसे ज़्यादा मोटा अनाज कौन से राज्य में उगाया जाता है। तो इन राज्यों का ऑर्डर आपको याद रखना है, कौन-कौन से हैं? राजस्थान, महाराष्ट्र और कर्नाटक। मोटे अनाज के क्षेत्रफल के हिसाब से भी राजस्थान राज्य जो है वो नंबर एक स्थान पर है, नंबर दो पर है महाराष्ट्र और नंबर तीन पर है कर्नाटक। क्लियर। तो ये ऑर्डर भी आपको याद रखना है। आगे बात करते हैं विश्व की। विश्व के उन देशों की जहां पर सबसे ज़्यादा मोटा अनाज का उत्पादन किया जाता है, तो ये वो देश हैं कौन-कौन से? यूएसए, चीन, ब्राज़ील और अर्जेंटीना। मोटा अनाज उत्पादन को लेकर यूएसए जो है पूरी दुनिया में नंबर एक स्थान पर है, यहाँ पर सबसे ज़्यादा मोटा अनाज का उत्पादन किया जाता है। चीन जो है नंबर दो पर है, ब्राज़ील जो है वो नंबर तीन स्थान पर है और अर्जेंटीना जो है नंबर चार स्थान पर है। तो ये ऑर्डर भी आपको नहीं भूलना है। क्लियर। आगे बात करते हैं ज्वार उत्पादन की और इनकी रैंकिंग्स की। सबसे पहले बात करते हैं भारत के उन राज्यों की जहां पर सबसे ज़्यादा ज्वार का उत्पादन किया जाता है। तो ये वो राज्य हैं, कौन-कौन से हैं? महाराष्ट्र, कर्नाटक, मध्य प्रदेश, तमिलनाडु और राजस्थान।
ज्वार उत्पादन को लेकर महाराष्ट्र राज्य जो है वो नंबर एक स्थान पर है। महाराष्ट्र में सबसे ज़्यादा ज्वार उत्पादित की जाती है, आपको याद रखना है। क्लियर। दूसरे नंबर पर है कर्नाटक राज्य, तीसरे नंबर पर है मध्य प्रदेश, चौथे पर है तमिलनाडु और पांचवें स्थान पर है राजस्थान राज्य। आगे बात करते हैं ज्वार क्षेत्रफल की। तो ज्वार क्षेत्रफल को लेकर जो महाराष्ट्र राज्य है वो नंबर एक स्थान पर है, कर्नाटक जो है नंबर दो पर है और राजस्थान जो है वो नंबर तीन पर है। तो ये ऑर्डर भी आपको नहीं भूलना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, यहाँ से एग्जाम में डायरेक्टली क्वेश्चन पूछे जाते हैं। क्लियर। अब हम लोग बात करते हैं विश्व की। विश्व के उन देशों की जहाँ पर सबसे ज़्यादा ज्वार उत्पादन किया जाता है। तो ये वो देश हैं, कौन कौन से हैं? यूएसए, नाइजीरिया, इथोपिया, मैक्सिको और भारत। ज्वार उत्पादन को लेकर यूएसए जो है पूरी दुनिया में नंबर एक स्थान पर है। यूएसए में सबसे ज़्यादा ज्वार का उत्पादन किया जाता है और नाइजीरिया जो है नंबर दो स्थान पर है, इथोपिया नंबर तीन पर, मैक्सिको नंबर चार पर। और बात करें भारत की तो भारत जो है ज्वार उत्पादन को लेकर विश्व में पांचवें स्थान पर है, आपको याद रखना है। क्लियर। आगे बात करते हैं ज्वार क्षेत्रफल वाले देशों की। तो ज्वार क्षेत्रफल के हिसाब से जो सूडान है वो नंबर एक स्थान पर है, नाइजीरिया जो है वो नंबर दो स्थान पर है। और बात करें भारत की तो ज्वार क्षेत्रफल के हिसाब से पूरी दुनिया में भारत का तीसरा स्थान है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, भूलना नहीं है। ज्वार उत्पादन के हिसाब से भारत का पांचवा स्थान है और ज्वार क्षेत्रफल के हिसाब से भारत का पूरी दुनिया में तीसरा स्थान है, ये आपको याद रखना है। अब हम लोग बात करते हैं बाजरा उत्पादन की, इससे संबंधित जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं उनके बारे में बात करते हैं। अगर हम लोग बात करें मोटा अनाज की, तो जितनी भी मोटा अनाज वाली फसलें हैं उनमें सबसे ज़्यादा सूखा सहने की क्षमता जो है वो बाजरा में होती है, आपको याद रखना है। क्लियर। बाजरा जो है वो वाटर लॉगिंग और अम्लीय मिट्टी के प्रति संवेदनशील होते हैं। इस प्रकार की परिस्थितियां जो हैं वो बाजरा के लिए सही नहीं होती हैं। वाटर लॉगिंग का मतलब होता है जब किसी खेत में पानी भरा रहता है तो पानी की ज़्यादा जरूरत नहीं पड़ती है बाजरा उत्पादन के लिए। आगे बात करें, काफ़ी इंपॉर्टेंट फैक्ट है, अगर हम लोग बात करें अनाज वाली फसलों की तो अनाज वाली फसलों में सबसे ज़्यादा खनिज लवण की मात्रा भी बाजरा में पाई जाती है, कितनी? 2.7%। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट फैक्ट है, नहीं भूलना है आपको। क्लियर। बात करते हैं बाजरा में लगने वाले प्रमुख रोगों की, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, यहाँ से कई बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा चुका है, इसके बारे में आपको याद रखना है। बाजरा के दो प्रमुख रोग हैं, कौन कौन से? हरित बाल और अर्गट। हरित बाल और अर्गट जो हैं वो बाजरा में लगने वाले दो प्रमुख रोग हैं, इनके बारे में आपको नहीं भूलना है। क्लियर। अब हम लोग बात करते हैं बाजरा की रैंकिंग्स की। सबसे पहले बात करते हैं भारत के उन राज्यों की जहां पर सबसे ज़्यादा बाजरा का उत्पादन किया जाता है। तो इन राज्यों का ऑर्डर आपको याद रखना है, कौन कौन से? राजस्थान, उत्तर प्रदेश, गुजरात और मध्य प्रदेश। बाजरा उत्पादन को लेकर राजस्थान राज्य जो है पूरे देश में नंबर एक स्थान पर है। राजस्थान में सबसे ज़्यादा बाजरा का उत्पादन किया जाता है, ये आपको नहीं भूलना है। क्लियर। राजस्थान के बाद नंबर आता है उत्तर प्रदेश राज्य का। उत्तर प्रदेश जो है नंबर दो स्थान पर है बाजरा उत्पादन को लेकर।
नंबर तीन पर है गुजरात और नंबर चार पर है मध्य प्रदेश। क्लियर? तो ये ऑर्डर आपको नहीं भूलना है। आगे बात करते हैं बाजरा क्षेत्रफल की। तो बाजरा क्षेत्रफल के हिसाब से भी राजस्थान जो है वो नंबर एक स्थान पर है और उत्तर प्रदेश जो है वो नंबर दो स्थान पर ही है। नंबर तीन स्थान पर है महाराष्ट्र राज्य और नंबर चार पर है हरियाणा। तो ये ऑर्डर आपको याद रखना है बाजरा क्षेत्रफल वाले राज्यों का, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र और हरियाणा। क्लियर? आगे बात करते हैं विश्व की। विश्व के उन देशों की जहां पर सबसे ज़्यादा बाजरा का उत्पादन किया जाता है, तो इन देशों का ऑर्डर आपको याद रखना है। कौन कौन से? भारत, नाइजर और सूडान। बाजरा उत्पादन को लेकर भारत जो है पूरी दुनिया में नंबर एक स्थान पर है। भारत में सबसे ज़्यादा बाजरा का उत्पादन किया जाता है। नंबर दो स्थान पर है नाइजर और नंबर तीन पर है सूडान। तो ये ऑर्डर आपको याद रखना है, ये विश्व के तीन सबसे बड़े बाजरा उत्पादक देश हैं। बात करते हैं जौ उत्पादन की और उसकी रैंकिंग्स की। सबसे पहले बात करते हैं भारत के उन राज्यों की जहां पर सबसे ज़्यादा जौ का उत्पादन किया जाता है। तो इन राज्यों का ऑर्डर आपको याद रखना है। कौन कौन से हैं? राजस्थान, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश और हरियाणा। जौ उत्पादन को लेकर जो राजस्थान राज्य है वो नंबर एक स्थान पर है। राजस्थान में सबसे ज़्यादा जौ उत्पादित की जाती है, आपको याद रखना है। क्लियर? उत्तर प्रदेश राज्य जो है नंबर दो स्थान पर है, मध्य प्रदेश नंबर तीन पर और हरियाणा राज्य जो है नंबर चार स्थान पर है। क्लियर? तो ये ऑर्डर आपको नहीं भूलना है। आगे बात करते हैं विश्व के उन देशों की जो सबसे ज़्यादा जौ उत्पादित करते हैं। तो इन देशों का ऑर्डर आपको याद रखना है। कौन कौन से हैं? रूस, कनाडा, यूक्रेन और ऑस्ट्रेलिया। जौ उत्पादन को लेकर जो रूस है वो नंबर एक स्थान पर है, कनाडा जो है नंबर दो पर, यूक्रेन नंबर तीन पर और ऑस्ट्रेलिया जो है नंबर चार स्थान पर है। क्लियर? अब हम लोग बात करते हैं अपने अगले टॉपिक की जो कि है बागानी फसलें, Plantation Crops. इनसे संबंधित जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं उनके बारे में बात करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं परिभाषा की, डेफिनेशन की। तो बड़ी आसान सी डेफिनेशन है। क्या है कि ऐसी फसलें जिनको बड़े बागानों में उगाया जाता है, जिनको विशाल बागानों में उगाया जाता है, वैसी फसलों को कहा जाता है बागानी फसलें। क्लियर? भारत सरकार के कृषि मंत्रालय के अनुसार जो बागानी फसलें हैं वो कौन कौन सी हैं? नारियल, सुपारी, ताड़, कोकोवा और काजू। और भारत सरकार के वाणिज्य मंत्रालय के अनुसार जो बागानी फसलें हैं वो कौन कौन सी हैं? वो हैं चाय, कॉफ़ी और रबर। तो इस प्रकार से नारियल, ताड़, सुपारी, कोकोवा, काजू, चाय, कॉफ़ी और रबर जो हैं ये बागानी फसलें होती हैं। तो इनके बारे में आपको याद रखना है। यहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन आता है, आपसे ये पूछा जाएगा कि इनमें से कौन सी बागानी फसलें हैं या फिर नहीं है। क्लियर? आगे बात करते हैं मसाला उत्पादन की। इससे संबंधित जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं उनके बारे में बात करते हैं। तो देखिए आपको याद रखना है कि केरल जो है वो प्राचीन काल से ही पूरी दुनिया में गरम मसालों के लिए फेमस है। क्लियर? इसी कारण से केरल को मसालों का बागान भी कहा जाता है। चौदह सौ अट्ठानवे में जो वास्को डी गामा है वो केरल के कालीकट तट पर ही पहुंचा था। किस लिए? मसालों का व्यापार करने के लिए। तो केरल जो है वो मसालों के लिए फेमस है दुनिया भर में, राइट। बात करें भारत के उस राज्य की जहां पर सबसे ज़्यादा मसाले का उत्पादन किया जाता है तो वो है मध्य प्रदेश। देखिए ये दो इंपॉर्टेंट फैक्ट है कि केरल को मसालों का बागान कहा जाता है, केरल जो है मसालों के लिए फेमस है।
लेकिन मध्य प्रदेश राज्य में सबसे ज़्यादा मसालों का उत्पादन किया जाता है, ये आपको क्लियर रखना है। और भारत के तीन बड़े मसाला उत्पादक राज्य कौन कौन से हैं? वो हैं मध्य प्रदेश, राजस्थान और गुजरात। मसाला उत्पादन को लेकर मध्य प्रदेश राज्य जो है वो नंबर एक स्थान पर है, उसके बाद नंबर दो पर है राजस्थान राज्य और नंबर तीन स्थान पर है गुजरात। तो ये ऑर्डर आपको नहीं भूलना है, क्लियर। बात करते हैं लौंग की। जो लौंग है वो भी एक प्रकार का मसाला है, इसका उपयोग जो है वो औषधि के रूप में, दवाई के रूप में भी किया जाता है। लौंग में जो है वो एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज होती है, ये एंटीबायोटिक की तरह काम करता है, ये आपको याद रखना है, क्लियर। एक सदाबहार पेड़ है जिसका नाम है यूजीनिया कैरिया फाइलेटा। तो इस पेड़ की सूखी हुई पुष्प कलिका होती है लौंग, ये आपको याद रखना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। लौंग जो है वो पेड़ की सूखी हुई पुष्प कलिका होती है, ये आपको नहीं भूलना है। बात करते हैं भारत के उन राज्यों की जहां पर सबसे ज़्यादा लौंग उत्पादन किया जाता है, तो इन राज्यों के बारे में आपको याद रखना है। कौन कौन से? तमिलनाडु, कर्नाटक और केरल। लौंग उत्पादन को लेकर तमिलनाडु राज्य जो है वो नंबर एक स्थान पर है, तमिलनाडु में सबसे ज़्यादा लौंग उत्पादित की जाती है, क्लियर। कर्नाटक जो है नंबर दो पर है और केरल जो है नंबर तीन स्थान पर है। ये ऑर्डर आपको नहीं भूलना है। आगे बात करते हैं काली मिर्च की। तो काली मिर्च क्या है? ये भी एक मसाला है। काले मिर्च को काला सोना भी कहा जाता है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट फैक्ट है, काली मिर्च के बारे में आपको नहीं भूलना है, क्लियर। काली मिर्च के लिए जो अनुकूल जलवायु परिस्थितियाँ होती हैं उनके बारे में बात करते हैं। देखिए, काली मिर्च की खेती करने के लिए जो अनुकूल जलवायु चाहिए होती है वो है उष्ण और आर्द्र जलवायु, क्लियर। और बात करें वर्षा की, तो काली मिर्च की खेती करने के लिए 200 सेंटीमीटर की औसत वार्षिक वर्षा की जरूरत पड़ती है, क्लियर। आगे बात करें, देखिए 1100 से 1300 मीटर की ऊंचाई वाली जो पहाड़ियाँ होती हैं उनके ढलानों पर काली मिर्च की खेती की जाती है, ये आपको याद रखना है। बात करते हैं अनुकूल तापमान की, तो 15 से लेकर 30 डिग्री सेल्सियस का औसत तापमान चाहिए होता है काली मिर्च की खेती करने के लिए, क्लियर। अब हम लोग बात करते हैं विश्व के उन देशों की जहां पर सबसे ज़्यादा काली मिर्च का उत्पादन किया जाता है, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आपको नहीं भूलना है। कौन कौन से देश हैं? वियतनाम, भारत और इंडोनेशिया। काली मिर्च के उत्पादन को लेकर वियतनाम जो है पूरी दुनिया में नंबर एक स्थान पर है, क्लियर। भारत जो है नंबर दो पर है और इंडोनेशिया जो है नंबर तीन स्थान पर है, तो ये ऑर्डर आपको याद रखना है। अब हम लोग बात करते हैं भारत के उन राज्यों की जो सुपारी का सबसे ज़्यादा उत्पादन करते हैं। तो कौन कौन से राज्य हैं? कर्नाटक, असम और केरल। सुपारी उत्पादन को लेकर जो कर्नाटक राज्य है वो नंबर एक स्थान पर है, असम जो है नंबर दो पर है और केरल जो है नंबर तीन पर है। तो ये ऑर्डर आपको याद रखना है, ये भारत के तीन सबसे बड़े सुपारी उत्पादन करने वाले राज्य हैं, क्लियर। आगे बात करते हैं भारत के उन राज्यों की जो सबसे ज़्यादा काजू उत्पादन करते हैं, तो ये वो राज्य हैं, इनका ऑर्डर आपको याद रखना है। कौन कौन से? महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश और उड़ीसा। काजू उत्पादन को लेकर जो महाराष्ट्र राज्य है वो नंबर एक स्थान पर है, आंध्र प्रदेश नंबर दो पर और उड़ीसा राज्य जो है वो नंबर तीन स्थान पर है, क्लियर। तो देखिए यहाँ पर हमारा जो थ्योरी वाला पार्ट था वो कंप्लीट होता है। अब हम लोग डिस्कस करते हैं इसी थ्योरी पर बेस्ड इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज। तो चलिए एमसीक्यूज डिस्कस करते हैं।
क्वेश्चन नंबर वन की बात करते हैं। भारत में नीचे दिए गए खाद्यान्नों का उनके उत्पादन का सही अनुक्रम आपको बताना है घटते हुए क्रम में। तो इसके बारे में हम लोग बात कर चुके हैं। क्लियर? तो यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको वीडियो को पॉज करना है। ये सारे क्वेश्चन पहले आपको खुद से ट्राई करने हैं, इनके आंसर खुद से निकालने हैं, उसी के बाद अपने आंसर को मेरे आंसर से मिलाना है। तो इस प्रकार से आपको ये सारे क्वेश्चन सोल्व करने हैं। क्लियर? तो क्वेश्चन नंबर वन का जो आंसर होगा वो होगा ऑप्शन डी। अगर हम लोग बात करते हैं खाद्यान्न फसलों की, तो उनमें चावल का सबसे ज़्यादा उत्पादन होता है भारत में। चावल के बाद गेहूं का, उसके बाद मोटे अनाज का और उसके बाद दालों का। तो ये ऑर्डर आपको याद रखना है। क्लियर? क्वेश्चन नंबर दो की बात करते हैं। भारत का वह राज्य जो खाद्यान्न उत्पादन में अधिकतम अंशदान करता है उसका नाम आपको बताना है। तो इसका जो आंसर होगा वो होगा ऑप्शन डी, उत्तर प्रदेश जो है वो खाद्यान्न उत्पादन की दृष्टि से नंबर एक स्थान पर है। क्वेश्चन नंबर तीन की बात करते हैं। भारत में बागानी कृषि के अंतर्गत उगाए जाने वाली मुख्य फसलें कौन सी हैं ये आपको बताना है। क्लियर? तो इसके बारे में हम लोग बात कर चुके हैं। इसका जो आंसर होगा वो होगा ऑप्शन ए, चाय, रबर, नारियल, कहवा, कॉफी। ये जो है ये बागानी फसलें होती हैं, इनके बारे में आपको याद रखना है। बात करें दूसरे ऑप्शंस की, तो सोयाबीन और सूर्यमुखी ये जो है तिलहनी फसलें होती हैं, और सोयाबीन जो है इसको तिलहन और दलहन दोनों वर्गों की फसलों के अंतर्गत रखा जाता है। नारियल भी जो है वो भी एक तिलहनी फसल है। क्लियर? तो यहाँ पर जो आंसर हो जाएगा वो होगा ऑप्शन ए। क्वेश्चन नंबर चार की बात करते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा राज्य इलायची के उत्पादन के लिए पहचान नहीं रखता है? तो इलायची के बारे में हम लोगों ने बात नहीं करी है, इसके बारे में अभी हम लोग बात कर लेते हैं। देखिए, इलायची जो है वो दो प्रकार की होती है, छोटी इलायची और बड़ी इलायची। बात करें छोटी इलायची की, तो छोटी इलायची के उत्पादन को लेकर जो केरल राज्य है वो नंबर एक स्थान पर है। उसके बाद स्थान आता है कर्नाटक राज्य का और उसके बाद स्थान आता है तमिलनाडु राज्य का। तो ये जो तीन राज्य हैं, केरल, कर्नाटक और तमिलनाडु, यहाँ पर छोटी इलायची का उत्पादन होता है, आपको याद रखना है। क्लियर? बात करें बड़ी इलायची की, तो बड़ी इलायची के उत्पादन को लेकर जो सिक्किम राज्य है वो नंबर एक स्थान पर है। उसके बाद स्थान आता है पश्चिम बंगाल राज्य का। तो सिक्किम और पश्चिम बंगाल जो है वो बड़ी इलायची के उत्पादन के लिए जाने जाते हैं, आपको याद रखना है। क्लियर? तो क्वेश्चन नंबर चार का जो आंसर होगा वो होगा ऑप्शन डी, क्योंकि यहाँ पर यह पूछा गया है कि इलायची के उत्पादन के लिए कौन सा राज्य पहचान नहीं रखता। बाकी के ये जो तीन राज्य हैं, केरल, कर्नाटक, तमिलनाडु, यहाँ पर इलायची का उत्पादन किया जाता है, आपको याद रखना है। क्लियर? क्वेश्चन नंबर पांच की बात करते हैं। केरल राज्य विश्व भर में निम्न में से किसके संवर्धन के लिए जाना जाता है? ठीक है, तो इसके बारे में हम लोग बात कर चुके हैं। यहाँ पर जो आंसर होगा वो होगा ऑप्शन सी, गरम मसालों के लिए केरल राज्य जो है वो पूरी दुनिया भर में जाना जाता है, आपको याद रखना है। क्लियर? क्वेश्चन नंबर छह की बात करते हैं। मसालों का बागान कहा जाने वाला राज्य कौन सा है?
मसालों का बागान कहा जाता है केरल राज्य को। क्लियर? तो यहाँ पर आंसर होगा option B Kerala. Question number सात की बात करते हैं। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और कूट से सही उत्तर चुनिए। पहला कथन दिया हुआ है, चाय असम की मुख्य फसल है, ये आपको देखना है सही है कि नहीं है। चाय और कॉफी के बारे में हम लोग पहले वाले डिस्कशंस में बात कर चुके हैं। दूसरे स्टेटमेंट में देखते हैं क्या दिया हुआ है। कहवा, कॉफी जो है वो तमिलनाडु की मुख्य फसल है, ये आपको देखना है सही है कि नहीं है। स्टेटमेंट तीन की बात करते हैं। तंबाकू आंध्र प्रदेश में विस्तृत पैमाने पर उगाए जाने वाली फसल है, ये आपको चेक करना है सही है कि नहीं है। और बात करें फोर्थ स्टेटमेंट की तो उसमें यह दिया हुआ है कि जो जूट है वो छत्तीसगढ़ की मुख्य फसल है। क्लियर? तो इसको आपको सोल्व करना है। चलिए सोल्व करते हैं। देखिए पहला स्टेटमेंट बिल्कुल सही है क्योंकि चाय जो है वो असम की एक मुख्य फसल है। क्लियर? लेकिन बात करें दूसरे स्टेटमेंट की तो ये गलत है। क्यों? क्योंकि कॉफी जो है वो कर्नाटक राज्य की एक मुख्य फसल है, न कि तमिलनाडु राज्य की। और बात करें तीसरे स्टेटमेंट की तो ये भी बिल्कुल सही है, तंबाकू जो है वो आंध्र प्रदेश की एक मुख्य फसल है, आपको याद रखना है। तंबाकू के बारे में भी हम लोग बात कर चुके हैं। बात करते हैं फोर्थ स्टेटमेंट की, जूट जो है वो छत्तीसगढ़ की एक मुख्य फसल नहीं है, जूट जो है वो पश्चिम बंगाल की एक मुख्य फसल है, ये आपको याद रखना है। क्लियर? तो यहाँ पर जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन बी, पहला और तीसरा स्टेटमेंट यहाँ पर सही है। क्वेश्चन नंबर आठ की बात करते हैं। निम्नलिखित राज्यों में से कौन इलायची और काली मिर्च का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य है, ये आपको बताना है। इलायची के बारे में अभी हम लोगों ने बात करी, इलायची का उत्पादन केरल, कर्नाटक और तमिलनाडु इनमें किया जाता है और काली मिर्च का उत्पादन भी जो है वो केरल में किया जाता है। तो यहाँ पर जो आंसर होगा वो होगा ऑप्शन सी केरल। केरल जो है इलायची और काली मिर्च का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य है। क्लियर? क्वेश्चन नंबर नौ की बात करते हैं। लौंग प्राप्त होता है किससे, ये आपको बताना है। इसके बारे में हम लोग बात कर चुके हैं। इसका जो आंसर होगा वो होगा ऑप्शन डी, लौंग जो है वो पौधे की पुष्प कलिका होती है, ये आपको याद रखना है। क्लियर? क्वेश्चन नंबर दस की बात करते हैं। लौंग की खेती नहीं होती, आपको बताना है कि कौन से राज्य में लौंग की खेती नहीं होती। तो लौंग का उत्पादन करने वाले राज्यों के बारे में हम लोगों ने बात करी थी। लौंग का सबसे ज्यादा उत्पादन होता है तमिलनाडु राज्य में। तो तमिलनाडु राज्य जो है लौंग उत्पादन को लेकर नंबर एक स्थान पर है। उसके बाद नंबर आता है कर्नाटक राज्य का, ये नंबर दो पर है। उसके बाद नंबर आता है केरल राज्य का, लौंग उत्पादन को लेकर जो केरल राज्य है वो नंबर तीन स्थान पर है। तो यहाँ पर जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन डी, उत्तर प्रदेश में जो है लौंग की खेती नहीं की जाती। क्लियर? क्वेश्चन नंबर ग्यारह की बात करते हैं। कौन सा मसाला भारत के काला सोना के रूप में जाना जाता है? ठीक है, तो देखिए इसके बारे में मैंने आपको बताया था, जो काली मिर्च है, काली मिर्च को काला सोना कहा जाता है, ये आपको याद रखना है। इसका जो आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए यहाँ पर सही हो जाएगा, काली मिर्च। क्लियर? क्वेश्चन नंबर बारह की बात करते हैं। भारत में मसालों का सर्वाधिक उत्पादक राज्य कौन सा है? तो देखिए यहाँ पर पूछा गया है उस राज्य के बारे में जो सबसे ज्यादा उत्पादन करता है मसालों का। तो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा ऑप्शन सी मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश में सबसे ज्यादा मसालों का उत्पादन किया जाता है, आपको याद रखना है, राइट। क्वेश्चन नंबर तेरह की बात करते हैं, निम्न में से कौन सा प्रमुख काजू उत्पादक राज्य है? तो काजू उत्पादक राज्यों के बारे में हम लोग बात कर चुके हैं। यहाँ पर जो आंसर होगा वो होगा ऑप्शन बी, महाराष्ट्र। महाराष्ट्र जो है वो प्रमुख काजू उत्पादक राज्य है भारत का, ये आपको याद रखना है। क्लियर। क्वेश्चन नंबर चौदह की बात करते हैं, इसमें आपको सूची एक को सूची दो से मिलाना है। इधर फसलें दी हुई हैं सूची एक में और सूची दो में उन फसलों के सर्वाधिक उत्पादक राज्य दिए हुए हैं, ये आपको मिलाना है। चलिए सोल्व करते हैं इसको। देखिए बाजरा की बात करते हैं, बाजरा के उत्पादन को लेकर जो राजस्थान राज्य है वो नंबर एक स्थान पर है। बात करते हैं ज्वार की, तो ज्वार उत्पादन को लेकर जो महाराष्ट्र राज्य है वो नंबर एक स्थान पर है, इसके बारे में हम लोग बात कर चुके हैं। सुपारी उत्पादन को लेकर जो कर्नाटक राज्य है वो नंबर एक स्थान पर है, आपको याद रखना है। और बात करें मसाला उत्पादन की, तो मध्य प्रदेश राज्य जो है वो नंबर एक स्थान पर है। तो यहाँ पर जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन सी। देखिए मैं आपको फिर से बता देता हूँ, यहाँ पर आपको केवल वीडियो को देखना ही नहीं है, वीडियो को पॉज करना है। ये सारे क्वेश्चन पहले आपको खुद से ट्राई करने हैं, इनके आंसर खुद से निकालने हैं, तभी जाकर आपको इस डिस्कशन का अच्छे से फायदा होगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर पंद्रह की बात करते हैं, इसमें भी आपको सूची एक से सूची दो को मिलाना है। इधर फसलें दी हुई हैं और इधर जो है राज्यों के नाम दिए हुए हैं। चलिए सोल्व करते हैं इसको। बात करते हैं जूट की, तो जूट उत्पादन को लेकर जो पश्चिम बंगाल राज्य है वो नंबर एक स्थान पर है, इसके बारे में हम लोग पहले बात कर चुके हैं। क्लियर। चाय उत्पादन को लेकर जो असम राज्य है वो नंबर एक स्थान पर है, आपको याद रखना है। रबर उत्पादन को लेकर जो केरल राज्य है वो नंबर एक स्थान पर है। और बात करते हैं गन्ना उत्पादन की, तो गन्ना उत्पादन को लेकर उत्तर प्रदेश राज्य जो है वो नंबर एक स्थान पर है। तो यहाँ पर जो आंसर होगा वो होगा ऑप्शन ए। क्वेश्चन नंबर सोलह की बात करते हैं, भारत के एक क्षेत्र की निम्नलिखित विशेषताएं हैं। देखिए यहाँ पर कुछ स्टेटमेंट्स दिए हुए हैं, इनमें किसी एक फसल की अनुकूल जलवायु परिस्थितियां दी हुई हैं, आपको इन पर ध्यान देना है और ये फाइंड आउट करना है कि ये जलवायु परिस्थितियां कौन सी फसल की हैं। तो पहला देखते हैं उष्ण और आर्द्र जलवायु, दूसरा दिया हुआ है 200 सेंटीमीटर की वार्षिक वर्षा, तीसरा दिया हुआ है 1100 मीटर तक की ऊंचाई के ढालों पर उसकी खेती की जाती है, जोन से भी फसल वो है। चौथा स्टेटमेंट दिया हुआ है कि 15 से लेकर 30 डिग्री सेल्सियस के औसत वार्षिक तापमान की जरूरत पड़ती है उस फसल की खेती करने के लिए। तो आपको यहाँ पर यह बताना है कि वो फसल कौन सी है। तो इसके बारे में हम लोग बात कर चुके हैं और एक टेबल के बारे में मैंने आपको बताया था, उस टेबल को आपको बड़ी अच्छे से याद करना है। क्लियर। तो यहाँ पर जो आंसर होगा वो होगा ऑप्शन सी, काली मिर्च। काली मिर्च की खेती करने के लिए ये सारी की सारी जलवायु परिस्थितियां जो हैं अनुकूल होती हैं, आपको याद रखना है। क्लियर। क्वेश्चन नंबर सत्रह की बात करते हैं, भारत में एकमात्र राज्य जो केसर का उत्पादन करता है। देखिए केसर के उत्पादन के बारे में आपको याद रखना है कि भारत में केसर का उत्पादन जो है वो जम्मू कश्मीर में किया जाता है। तो यहाँ पर जो आंसर होगा वो होगा ऑप्शन सी, जम्मू कश्मीर। जम्मू कश्मीर जो है वो भारत का एकमात्र राज्य है जहां पर केसर का उत्पादन किया जाता है। क्लियर। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह की बात करते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है। तो इधर यहाँ पर फसलें दी हुई हैं सूची वन में और सूची दो में दिए हुए हैं राज्य। तो चलिए सोल्व करते हैं इसको। देखिए जूट उत्पादन को लेकर जो पश्चिम बंगाल राज्य है वो नंबर एक स्थान पर है, तो ये तो बिल्कुल सही है।
चाय उत्पादन को लेकर असम राज्य जो है वो नंबर एक स्थान पर है, ये भी बिल्कुल सही है। गन्ना उत्पादन को लेकर उत्तर प्रदेश जो है वो नंबर एक स्थान पर है, ये भी बिल्कुल सही है। बात करें रबड़ उत्पादन की, तो रबड़ उत्पादन को लेकर हिमाचल प्रदेश राज्य जो है वो नंबर एक स्थान पर नहीं है, तो ये गलत है। तो यहाँ पर जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन डी। रबड़ का सबसे ज़्यादा उत्पादन होता है केरल राज्य में, ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस की बात करते हैं, निम्न में से कौन सा प्रमुख काली मिर्च उत्पादक देश है? तो काली मिर्च उत्पादक देश के बारे में आपको बताना है, हम लोग इसके बारे में बात कर चुके हैं। इसका जो आंसर होगा वो होगा ऑप्शन डी, वियतनाम जो है वो काली मिर्च के उत्पादन को लेकर पूरी दुनिया में नंबर एक स्थान पर है, आपको याद रखना है। वियतनाम के बाद नंबर आता है भारत का। भारत जो है काली मिर्च उत्पादन को लेकर नंबर दो स्थान पर है और भारत के बाद नंबर आता है इंडोनेशिया का। इंडोनेशिया जो है नंबर तीन स्थान पर है, तो ये आपको याद रखना है। क्लियर। क्वेश्चन नंबर बीस की बात करते हैं, निम्न में से कौन सा प्रमुख मोटा अनाज उत्पादक राज्य है? तो सबसे ज्यादा मोटा अनाज उत्पादन करने वाला राज्य कौन सा है? राजस्थान है। तो यहाँ पर जो आंसर होगा वो होगा ऑप्शन ए राजस्थान। क्लियर। तो देखिए यहाँ पर हम लोगों ने सारे एमसीक्यूज भी डिस्कस कर लिए हैं। कमेंट करके आपको बताना है कि इन 20 एमसीक्यूज में से आपके कितने सही हुए हैं। आप एक काम और कर सकते हैं कि इसी थ्योरी पर बेस्ड आप कहीं और से भी एमसीक्यूज लगा सकते हैं। अगर आप लोगों ने ये थ्योरी अच्छे से कवर कर ली है तो आपके सारे के सारे एमसीक्यूज जो हैं वो बिल्कुल सही होंगे। तो इस डिस्कशन में इतना ही, जिसमें आज हम लोगों ने बात करी है खाद्यान्न उत्पादन के बारे में, मोटा अनाज के बारे में, बागानी फसलों के बारे में और मसाला उत्पादन के बारे में। इनसे संबंधित जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हो सकते थे आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से, वो सभी कुछ हम लोगों ने कवर कर लिए हैं। इस थ्योरी को आपको पूरा पक्का कर लेना है, इससे बाहर आपके एग्जाम में कोई भी क्वेश्चन नहीं जाएगा। कमेंट करके आपको बताना है कि आपको ये डिस्कशन कैसा लगा, ये मेरे लिए एक मोटिवेशन का काम करेगा और इस कोर्स को हम लोग जल्दी से खत्म करेंगे। तो इस डिस्कशन में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.